नमस्कार। आज हम इंडस्ट्रियल सोशलॉजी में औद्योगिक समाजशास्त्र में पढ़ रहे हैं श्रम संघ। इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि ट्रेड यूनियंस क्या हैं, उनकी परिभाषाएँ क्या हैं। आज हम देखेंगे कि श्रम संघों की आवश्यकता किस लिए हुई, क्योंकि हम देखते हैं कि श्रम संघ जो औद्योगिकरण की देन है। पहले कुटीर उद्योग धंधे थे जहाँ पर सब अपने अपने घरों में छोटे छोटे रूप में अपना कार्य करते थे, लेकिन जैसे ही औद्योगिकरण हुआ और औद्योगिकरण के कारण अधिक श्रमिकों की आवश्यकता हुई और श्रमिकों को अपने कार्य की दशाओं को और अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए धीरे धीरे संगठित होना पड़ा और इस संगठित रूप में श्रम संघ के श्रम संघ का उदय हुआ। इसमें हम देखते हैं कि विकसित देशों में तो आज सुदृढ़ और सुसंगठित श्रम संघ हैं, जहाँ पर सामूहिक सौदेबाजी के आधार पर कार्य की दशाओं में सुधार किया जाता है। लेकिन भारत में, क्योंकि भारत जैसे विकासशील देशों में जो हमारे श्रमिक हैं वो अधिकांश अशिक्षित हैं। अशिक्षित होने के कारण जो उनके नेता हैं वो भी उन्हीं के जैसे हैं और श्रम संघों की जो वित्तीय स्थिति भी है वो भी सुदृढ़ नहीं है। आज हम देखेंगे कि श्रम संघों की आवश्यकता क्यों पड़ी, किन कारणों से श्रम संघों का उदय हुआ। क्योंकि श्रमिकों की, श्रमिक संघों की जो आवश्यकता है वह सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सभी दृष्टिकोण से देखने को मिलती है। उद्योगपति श्रमिकों का शोषण ना कर सके तथा उनके आर्थिक हित सुरक्षित रह सकें और उन्हें जो उनकी कार्य की दशाएँ हैं वो अच्छी अच्छी दशाओं में वो कार्य करें, उन्हें उचित दर में मजदूरी का मजदूरी मिले और साथ ही समाज में उनका स्थान भी उच्च बने, उचित स्थान पर श्रमिक रहें। इसलिए श्रम संघ की आवश्यकता हुई।
श्रम संघ अपनी संगठित शक्ति से उद्देश्यों की पूर्ति कर सकता है, क्योंकि जब तक संगठित नहीं रहेंगे तब तक किसी भी उद्देश्य की पूर्ति नहीं होती है। जैसे मार्क्स ने कहा था कि दुनिया भर के मजदूरों एक हो जाओ, यानी संगठित, जब तक हम संगठित नहीं होंगे तब तक हम अपने उद्देश्यों की पूर्ति नहीं कर सकते। फिर हम देखते हैं कि श्रम संघों की आवश्यकता इसलिए भी पड़ी क्योंकि पूंजीवादी समाज में जो श्रमिक वर्ग की स्थिति थी वो बड़ी दयनीय और उपेक्षित थी, क्योंकि जो पूंजीवादी व्यवस्था में जो मालिक थे वो मजदूरों का शोषण करते थे और शोषण करके जितना भी लाभ होता था वो लाभ श्रमिकों को कम और मालिकों को हमेशा अधिक मिलता था। लेकिन हम देखते हैं कि श्रमिक भी एक मानव होता है, उसकी भी अपनी एक इच्छाएँ और भावना होती हैं और साथ ही उसका अपना एक पृथक व्यक्तित्व होता है और वो चाहता है कि समाज के अन्य वर्गों की तरह उसे भी जीवन की सुख सुविधाएँ मिलें, वो भी अच्छा खाए, अच्छा पहने, अच्छे मकान में निवास करे। और इसी तरह की जो श्रमिक भी यह चाहता है कि उसे सब सुविधाएँ, सुख सुविधाएँ मिलें। लेकिन पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में हम देखते हैं कि श्रमिक अपनी अत्यावश्यक आवश्यकताओं को ही पूरा करने में समर्थ नहीं होता। ऐसी स्थिति में श्रम संघ श्रमिकों में एक नवीन शक्ति का संचार करता है तथा उसकी इच्छाओं तथा आवश्यकताओं को पूरा करने की पूरी कोशिश करता है, साथ ही उसे उसके अधिकारों को दिलवाने में भी सहयोग प्रदान करता है। अगर हम राजनीतिक दृष्टि से देखें, पहले हमने आर्थिक दृष्टि से देखा, फिर हम देखते हैं राजनीतिक दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से भी देखा। अब हम देखते हैं राजनीतिक दृष्टि से श्रम संघ इसलिए उपयोगी होते हैं क्योंकि श्रम संघ के अभाव में अगर श्रम संघ नहीं होगा तो श्रमिक अलग अलग और बिखरे हुए होते हैं। श्रम संघ में श्रमिक संगठित होकर अपनी मांगों से राज्य तथा सरकार को भी अवगत करवा देते हैं। राज्य उनकी मांगों पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करती है और साथ ही उद्योगपतियों से उन मांगों को मंजूर करने के लिए भी कहती है। जब संघर्ष होता है और संघर्ष बहुत अधिक बढ़ जाता है तो राज्य हस्तक्षेप कर कर उद्योगपति और श्रमिकों में समझौता भी करवाता है। संकटकालीन स्थिति में राज्य श्रम संघों को संघर्ष करने से रोक सकता है और इस प्रकार हम देखते हैं कि देश में अतिरिक्त शांति, सुव्यवस्था और उत्पादन के लिए अच्छा वातावरण निर्मित करता है और निर्मित होगा तभी हमारे श्रम संघों की आवश्यकता की पूर्ति होगी। तो इन कारणों से भारत में श्रम संघों की आवश्यकता हुई। नेक्स्ट हम देखते हैं कि श्रम संघों के उद्देश्य क्या हैं, Objectives of Trade Unions. जब हम देखते हैं कि श्रम संघों का निर्माण क्यों किया जाता है, मजदूरों के जीवन में इस प्रकार के संघों की क्या आवश्यकता है और श्रम संघ किन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बनाए जाते हैं, और इन प्रश्नों के उत्तर में ही श्रम संघों के उद्देश्य समाहित है। क्योंकि मानव समाज में जितने भी संगठन बनाए जाते हैं वे सारे संगठन किसी न किसी उद्देश्य पूर्ति के लिए ही बनाए जाते हैं। अगर हम श्रम संघों के उद्देश्यों को देखें तो सबसे पहला उद्देश्य है कि श्रम संघ का पहला उद्देश्य है कि श्रमिकों को संगठित करना। संगठित कैसे होंगे? जब पारस्परिक भाईचारे और सहयोग की भावना का विकास होगा और इन भावनाओं के विकास के द्वारा ही उनको संगठित किया जाता है। संघे शक्ति कलयुग है, यानी ऐसी धारणा है कि वर्तमान जो युग है वह कलयुग है और कलयुग में शक्ति संघों में ही निहित होता है। इस प्रकार अगर हमें शक्ति प्राप्त करने के उद्देश्य से संघों की स्थापना की जाती है ताकि श्रम संगठन अपना कार्य सही पूर्वक कर सके।
साथ ही हम देखते हैं कि श्रमिकों और मिल मालिकों के बीच श्रम संघों की सहायता से पारस्परिक सहयोग की भावना को उन्नत करने का प्रयास किया जाता है। श्रम संघ सामाजिक सामाजिक कल्याण संबंधी अनेक कार्यों को संपादन करते हैं और इन कार्यों की सहायता से श्रमिकों और उनके श्रमिकों को सामाजिक, आर्थिक, शिक्षा संबंधी जीवन की उन्नति की ओर ले जाने का प्रयास किया जाता है। क्योंकि श्रमिकों और मालिकों के बीच सहयोग की भावना होगी, तभी हमारे उद्देश्यों की पूर्ति होगी। यदि किसी श्रमिक को कानूनी सहायता की आवश्यकता है तो श्रम संघ श्रमिकों को कानूनी सुझाव और सहायता प्रदान करने की व्यवस्था करता है। जैसे हम देखते हैं कि सामाजिक सुरक्षा में अगर रो सुरक्षा योजनाएँ जैसे बीमा है, प्रोविडेंट फंड है, सहकारी साख है आदि के द्वारा उनकी मदद प्रदान करता है। साथ ही श्रमिक संघ सदस्यों की बीमारियों और अन्य कठिन, कठिनाइयों में हेतु एक कोष का कार्य भी करता है। और हड़तालों से संबंधित जो कार्यों का संपादन है वो श्रम संघों को इस तरह से करना पड़ता है कि सबसे पहले तो हड़तालों से संबंधित एक पूर्व योजना बनाई जाती है और उसे अंतिम रूप देते हैं। फिर हड़ताल की विधिवत घोषणा की जाती है। हड़ताल को संगठित करना और उसका संचालन करना पड़ता है। मिल मालिकों से और श्रमिकों के प्रतिनिधि के रूप में वार्ता करना होता है। साथ ही झगड़ों का शांतिपूर्वक निपटारा करना श्रम संघ का मुख्य उद्देश्य होता है। साथ ही हम देखते हैं कि श्रमिकों को अधिक से अधिक लाभ मिले, उनकी आवश्यकताएँ पूरी हों, इसके लिए योजनाओं की व्यवस्था करता है, जैसे प्रोविडेंट फंड की व्यवस्था, बीमारी और उसके निदान की व्यवस्था, सरकारी साख की व्यवस्था, शिक्षा तथा मनोरंजन की व्यवस्था।
और श्रमिक में जो अक्षमता व्याप्त है, उसे समाप्त करना तथा उन्हें कार्य के योग्य बनाना, इसका भी श्रम संघ का ये मुख्य उद्देश्य होता है। साथ ही सभ्य जीवन की जो आवश्यकताएँ होती हैं, उन्हें श्रमिकों तक पहुंचाना भी श्रम संघ का एक मुख्य उद्देश्य होता है। श्रमिकों और मालिकों के बीच निरंतर जो तनाव की संभावना बनी रहती है, श्रम संघ इस तनाव को कम करने का प्रयास करता है। साथ ही श्रमिकों के जीवन में अनेक अवसर आते हैं जब वे अपने को असहाय अवस्था में पाते हैं। ऐसी स्थिति में श्रम संघ श्रमिकों की सहायता करते हैं तथा उन्हें उचित मार्गदर्शन प्रदान करते हैं। हमने देखा कि श्रम संघों को उपरोक्त उद्देश्यों के अंतर्गत ही चलाना पड़ता है, क्योंकि श्रम संघ के विकास एवं उद्देश्य को देश के औद्योगिक विकास तथा देश की सामाजिक और राजनीतिक दशाएँ भी प्रभावित करती हैं। तो इस तरह से आज हमने देखा कि श्रम संघों के श्रम संघ स्थापित करने के उद्देश्य क्या थे, उनकी क्या आवश्यकता थी और किन आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए श्रम संघों को स्थापित किया गया और मुख्य रूप से उनके उद्देश्य क्या थे। धन्यवाद। अपना बहुत ध्यान रखिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।